हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 20 करेंगे, जो कि class 6 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान हमारे अतीत। यह वर्कशीट 7 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट पार्ट 7, नए प्रश्न एवं नए विचार, उपनिषद। तो देखिए बेटा, आज की फर्स्ट पिक्चर देखते हैं, इसमें क्या दिखाया गया है। इसमें पहले के समय में जैसे कि गुरु हुआ करते थे और शिष्य उनके पास बैठकर पढ़ाई किया करते थे। जो ब-, ब-, बच्चे हुआ करते थे उनको क्या किया करते थे, माता-पिता गुरुकुल में भेज दिया करते थे, जहाँ वो गुरु के साथ रहा करते थे और उन्हें पढ़, जो गुरु थे वो उन्हें ज्ञान दिया करते थे, शिक्षा दी जाती थी। तो उसी से रिलेटेड हमारी वर्कशीट, आइए देखते हैं आज की वर्कशीट उपनिषद। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। देखो यहाँ पे आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे गुरु बैठे हैं और उसके साथ में यहाँ पे शिष्य बैठे हैं, जो क्या कर रहे हैं बेटा, ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं। यहाँ पे गुरु उनको शिक्षा दे रहे हैं और जो गुरु है वो क्या कर रहे हैं, ज्ञान, अपने शिष्यों को ज्ञान दे रहे हैं। इन ग्रंथों में अध्यापकों और छात्रों के बीच बातचीत का संकलन है। इन विचारों को सामान्य वार्तालाप के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। तो देखो क्या कहा गया, उपनिषद क्या है, ग्रंथ होते हैं गुरु। देखो पहले पूछा गया शाब्दिक अर्थ की, शाब्दिक अर्थ क्या है, शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप बैठना। जब गुरु के आप समीप बैठेंगे तो आपको कोई ना कोई ज्ञान की बातें वहां पे मिलेंगी। तो गुरु उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है कि गुरु के समीप बैठना। और जो ग्रंथ है उनमें क्या होता है, देखो छात्रों, अध्यापकों और छात्रों के बीच की बातों, बातचीत का संकलन है। मतलब जो अध्यापक और गुरु के बीच जो बातचीत हो रही है उनका संकलन है, उनको लिखा गया है उसके अंदर। इन विचारों को सामान्यतः वार्तालाप के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। जिस समय बुद्ध उपदेश दे रहे थे, शायद थोड़ा पहले अन्य विचारकों ने भी कठिन सवालों के जवाब खोजने की कोशिश की थी। पिछली वर्कशीट में बेटा हमने देखा था कि बुद्ध ने क्या किया था, ज्ञान प्राप्त कर, अ, हमने पिछली वर्कशीट में देखा था कि बुद्ध ने अपना घर परिवार छोड़कर वो एक पेड़ के नीचे तपस्या करने लगे और फिर उन्होंने उप-, ज्ञान प्राप्त किया और फिर लोगों को उपदेश देना शुरू किया। ये हम पिछली वर्कशीट में देख चुके हैं। तो यहाँ पे कहा गया कि बुद्ध जिस समय उपदेश दे रहे थे उस समय अन्य विचारक, अन्य लोग भी ऐसे थे, अन्य विचारक भी ऐसे थे जो कि कठिन सवालों के जवाब खोजने की कोशिश कर रहे थे। बुद्ध को क्या ज्ञान प्राप्त हुआ था, बुद्ध को ये ज्ञान था कि हमें लोगों की मदद करनी है। वो ये उपदेश देते थे लोगों को कि हमें जानवरों के प्रति या लोगों के प्रति हमेशा दयालु रहना है, है ना। तो आइए देखते हैं क्या लिखा गया है। जो कुछ विचारक थे उनके मन में क्या विचार थे, वो किन सवालों का जवाब ढूंढ रहे थे। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे। तो कुछ उप-, विचारक ऐसे थे जो क्या चाहते थे कि मृत्यु के बाद क्या जीवन है या मृत्यु के बाद क्या होता है, इस बारे में जानना चाहते थे। अन्य जानना चाहते थे कि यज्ञ क्यों किए जाते हैं, कि अब आपने देखा होगा कि पुराने अगर हम देखें तो यज्ञ करवाए जाते थे या आजकल भी बहुत सारे यज्ञ होते हैं, तो ये यज्ञ क्यों करवाए जाते हैं। इनमें से कई विचारकों का मानना था कि ब्रह्मांड में कुछ स्थायी है जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है।
कुछ विचारक ऐसा सोचते थे कि ब्रह्मांड में अभी भी कुछ ऐसा स्थायी है जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। देखो ये सब क्वेश्चन है, इनका आंसर नहीं है, लेकिन ये सब क्वेश्चन थे जो विचारक उस समय ढूंढ रहे थे। उन्हें आत्मा या ब्रह्म या सार्वभौमिक आत्मा के रूप में वर्णित किया गया। उन्होंने कहा कि मृत्यु के बाद अगर कुछ बचा रहता है तो वो है आत्मा, जिसे हम क्या कहते हैं, आत्मा, ब्रह्म या सार्वभौमिक के रूप से माना जाता है। आखिरकार आत्मा और ब्रह्म दोनों एक ही हैं। और उन्होंने फाइनली क्या कहा कि आत्मा और ब्रह्म दोनों एक ही है। तो देखो जो उस बुद्ध उस समय उपदेश दे रहे थे, लेकिन उसके साथ साथ जो अन्य विचारक थे मृत्यु के बाद के जीवन का, यज्ञ के बारे में, ब्रह्मांड के बारे में और मृत्यु के बाद की जो आत्मा है उसके बारे में उनके मन में सवाल उठ रहे थे। आगे देखते क्या लिखा गया है बेटा। अधिकांश इस चर्चा में भाग लेने वाले विचारक पुरुष हुआ करते थे। जो भी विचारक थे, मतलब जो अपना विचार रखा करते थे, अपने विचार प्रस्तुत किया करते थे, वो मुख्यतः क्या होते थे, पुरुष होते थे। लेकिन ब्राह्मण, विशेषकर ब्राह्मण और राजा कौन होते थे उसके अंदर भी विशेषकर कौन होते थे, ब्राह्मण या राजा। कभी कभी गार्गी जैसी स्त्री विचारक का भी उल्लेख मिलता है। कभी कभी आप अगर उपनिषद देखेंगे तो उसमें क्या होता है, कुछ महिलाओं के बारे में भी ऐसे जो स्त्री विचारक थे जो अपने विचार प्रस्तुत करते थे उनका उल्लेख मिलता है। उनमें से एक है गार्गी, जो अपनी विद्वता के लिए प्रसिद्ध थी और राज दरबारों में होने वाली चर्चाओं में भाग लेती थी। जो किसके लिए अपनी विद्वता, मतलब उनमें इतने गुण थे, अपनी विद्वानता के लिए वो क्या थी, प्रसिद्ध थी और राज दरबारों में उनमें जो भी चर्चा हुआ करती थी उस समय किसी भी टॉपिक पर, तो वो उनमें पार्टिसिपेट किया करती थी, भाग लिया करती थी। निर्धन व्यक्ति इन चर्चाओं में बहुत कम भाग लिया करते थे, परंतु कुछ अपवाद देखने को मिल जाते हैं। तो क्या कहा जाए कि निर्धन जो गरीब, देखो यहाँ पे क्या कहा गया है, ब्राह्मण या राजा, तो अधिकतर ऐसे ही लोग क्या करते थे, पार्टिसिपेट करते थे जो बातचीत राजा महाराजाओं के बीच में होती थी। निर्धन व्यक्ति जो गरीब व्यक्ति था इनमें बहुत कम भाग लेता था और कुछ एक अपवाद देखने को मिल जाते हैं। तो अब हम करते हैं इसके प्रश्न उत्तर। उपनिषद शब्द का अर्थ क्या है, हमें शब्द का अर्थ बताना। उपनिषद तो अगर हम देखेंगे तो बाद में उसका आंसर देखेंगे, तो उसका शाब्दिक अर्थ क्या है। तो यहाँ से बेटा ये देखो, इसके फर्स्ट इसका आंसर हो जाएगा कि उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। अदरवाइज तो कि गुरु के समीप बैठ के ज्ञान प्राप्त जो किया जाता है उससे हम रिलेटेड करेंगे, जो उससे रिलेटेड बुक्स लिखी गई हैं, ग्रंथ लिखे गए हैं, है ना, उस ज्ञान से रिलेटेड। तो शाब्दिक उन्होंने शब्द का अर्थ पूछा है, तो उपनिषद शब्द का अर्थ है गुरु के समीप बैठना। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर टू। विचारक किन सवालों के जवाब खोजना चाहते थे? जो विचारक थे किन सवालों का जवाब खोजना चाहते थे कि मृत्यु के बाद क्या जीवन है, इसके बाद में यज्ञ क्यों करवाए जाते हैं, या मृत्यु के बाद जो आत्मा है उसके बारे में उनके मन में क्वेश्चन थे। तो इन क्वेश्चंस का आंसर जो विचारक थे वो ढूंढ रहे थे। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए बेटा इसका आंसर, कुछ विचारक मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे। कुछ ये जानना चाहते थे कि मृत्यु के बाद क्या होता है, इससे रिलेटेड कुछ विचारक ऐसे थे जो इनके बारे में मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे। कुछ विचारक यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानना चाहते थे, वो ये जानना चाहते थे कि यज्ञ क्यों करवाए जाते हैं, यज्ञ क्यों होते हैं, इसके बारे में जानना चाहते थे। तो कुछ विचारक क्या थे, यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानना चाहते थे कि इससे हमें क्या फायदा होता है, यज्ञ क्यों करवाए जाते हैं और इससे हमें क्या फायदा होता है, इससे रिलेटेड कुछ जो विचारक थे वो जानना चाहते थे। और तीसरे तो कुछ विचारक ऐसे थे जो आत्मा के विषय पे, उन्होंने कहा कि मृत्यु के बाद क्या है, आत्मा ही सार्वभौमिक वही रह जाती है, तो उसके बारे में उनके मन में विषय क्वेश्चन थे, उसके बारे में जानना चाहते थे। तो देखिए क्या आंसर हो जाएगा, कुछ विचारक मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में जानना चाहते थे, कुछ विचारक यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानना चाहते थे, और कुछ विचारक आत्मा के विषय में जानना चाहते थे कि आत्मा क्या है, क्या वास्तव में मृत्यु के बाद कोई जीवन है जिसे हम आत्मा कहेंगे और जो ब्रह्मांड में मिल जाती है, ब्रह्म और आत्मा दोनों ही एक है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन थे विचारकों के मन में जो वो जानना चाहते थे। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन। अब देखते हैं बेटा प्रश्न नंबर तीन, उस समय की एक महिला विचारक का नाम बताइए। बेटा अभी मैंने इसको आपको बताया कि उसमें मुख्यतः कौन होते थे, जो विचारक होते थे वो कौन होते थे, पुरुष और जो राजा पुरुष होते थे, और उसमें भी कौन ब्रह्म, जो ब्राह्मण है और राजा यही हुआ करते थे। लेकिन कुछ एक महिलाएं होती थी जो क्या करती थी, अपना विचार प्रस्तुत किया करती थी। अभी एक मिनट पहले मैंने आपको इसका एक्सप्लेन किया है, तो आप सोचिए कि आपको कितना याद है इसके अंदर। एक मिनट के लिए वीडियो पॉज कीजिए, आंसर मुझे इस कमेंट में आंसर लिख के दीजिएगा कि इसका आंसर क्या है। मैं अभी आपको आंसर बताऊंगी, बट आप खुद सोचिएगा कि आंसर क्या है। कौन थी वो महिला जो क्या करती थी, बहुत विद्वान थी और क्या थी, राज दरबार में होने वाली चर्चा में भाग लिया करती थी, बताइए। हाँ जी बच्चे, वेरी गुड, इसका आंसर है गार्गी। तो आप लिखेंगे कि उस समय गार्गी एक विचारक का नाम आपको यहाँ पे बताना है, आंसर नंबर तीन। तो आंसर नंबर तीन हो जाएगा गार्गी। आपकी पुस्तक में क्या दिया गया है, गार्गी एक महिला विचारक थी, है ना, जो क्या करती थी, अपने विचारों को प्रस्तुत करती थी, अपने जो भी उसके क्वेश्चन होते थे, जो विचार होते थे, उन्हें प्रस्तुत किया करते थे। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके बच्चे अपने टीचर से चेक कराइए और अपनी टीचर से चेक कराइए, और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। और बेटा साथ साथ में अपनी वर्कशीट को लर्न भी करते रहिएगा, क्योंकि बहुत सारे स्कूलों ने एग्ज़ाम लेने शुरू कर दिए हैं और बहुत ही जल्द आप लोगों के एग्ज़ाम होने वाले हैं, इसलिए अपनी वर्कशीट कंप्लीट करके उसे साथ साथ में लर्न करते रहिएगा। ठीक है बेटा, थैंक यू स्टूडेंट्स.